Hello traders, welcome back to the Roy Rox Traders. तो आज इस वीडियो में बात करेंगे कल के लिए कुछ बेहतरीन intraday स्टॉक जिस पे आप कल के सेशन में intraday ट्रेडिंग कर सकते हैं। और ट्रेडर्स फ्राइडे के सेशन के लिए जो स्टॉक ट्रेड करने दिए थे उसका भी परफॉर्मेंस जानेंगे, तो वीडियो पे आप पूरा बने रहे। और अगर अभी तक ट्रेडर्स हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वहाँ भी जुड़े, आपको वहाँ निफ्टी और बैंक निफ्टी और फिर निफ्टी का इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल देखने के लिए मिलता है, जो कि डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, तो आप अभी जाके हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। और ट्रेडर यहाँ पे स्कैनर दिया गया है, तो उसके भी आप सिंपली से स्कैन करके हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं, तो आप जाके वहाँ ज्वाइन हो जाएं। तो ट्रेडर्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम जान लेते हैं हमारा पेड इक्विटी ग्रुप के बारे में, जिसमें ट्रेडर्स आपको यहाँ डेली तीन से चार intraday स्टॉक देते हैं, जिसमें ट्रेडर्स आपको रेगुलर यहाँ प्रॉफिट स्क्रीनशॉट भी देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे आपको प्रॉफिट मिलेगा और आपको यहाँ पे कब एंट्री और कब एग्जिट लेना है यहाँ पे बताते हैं। तो प्रीवियस सेशन में पीएनबी हाउसिंग की तरफ से जो स्टॉक दिए थे, जिसमें देख सकते हैं एक मेंबर ने ग्यारह सौ से ज़्यादा का प्रॉफिट बुक किया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर ट्रेडर्स आप हमारा पेड इक्विटी ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो अभी फीस है सिर्फ इसका ट्रेडर्स इसका अभी सिर्फ one nine double one double nine चल रहा है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं पेड इक्विटी ग्रुप से ज्वाइन होना चाहते हैं तो ये व्हाट्सएप नंबर दिया गया है और डिस्क्रिप्शन में भी व्हाट्सएप नंबर है, तो आप अभी जाके आप हमारा कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे इंफॉर्मेशन ले सकते हैं पेड इक्विटी ग्रुप में जुड़ने के लिए। तो ट्रेडर्स अब हम बात कर लेते हैं फ्राइडे के सेशन के लिए जो स्टॉक ट्रेड करने दिए थे उसका परफॉर्मेंस कैसा रहा। तो फ्राइडे के सेशन के लिए फर्स्ट स्टॉक था मैक्स हेल्थ केयर तरफ से, केयर सबसे मैक्स मैक्स हेल्थ केयर के तरफ से, जिसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बोले थे, जिसमें ट्रेडर्स ये लेवल पे हमारे शॉर्ट सेल पोजीशन बनाने बोले थे और इस स्टॉक ने लो बनाया था लगभग सेवन एट टू के पास। तो इसमें ट्रेडर्स हमारा सारा टारगेट अचीव देखने के लिए मिल गया था। तो अगर आप इसमें ट्रेड लिए होंगे तो नीचे ज़रूर कमेंट करके बताएं। तो हमारा सेकंड स्टॉक था ईपीएल के तरफ से, जिसमें ट्रेडर्स इसमें बाइंग बोले थे। इसमें ट्रेडर्स यहाँ पे बट हमारा बाइंग पोजीशन लेवल ट्रिगर हुआ। इसमें ट्रेडर्स हमारा लगभग इसने हाई बनाया था वन नाइन एट सिक्स के था। इसमें ट्रेडर्स हमारा कोई सा लेवल ट्रिगर नहीं हुआ, तो ये स्टॉक हमारा अवॉइड हो गया। इसमें अगर आप ऐसे लिए होंगे तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। बात कर लेते तो अब हम बात कर लेते हैं थर्ड स्टॉक जो कि इरकॉन की तरफ से दिए थे। इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन ट्रिगर देखने को मिला, स्टॉक ने लो बनाया लगभग टू वन नाइन के पास, तो इसमें ट्रेडर्स हमारा शॉर्ट सेल पोजीशन में सारा टारगेट अचीव देखने के लिए मिला। तो अगर ट्रेडर्स आप इसमें ट्रेड लिए होंगे तो नीचे ज़रूर कमेंट करके बताएं इसमें आपका ट्रेड कैसा रहा।
तो बात कर लेते हैं हमारा लास्ट स्टॉक जो कि आर वी एन एल के तरफ से दिए थे। इसमें ट्रेडर्स शॉर्ट सेल बोले थे, इसमें भी ट्रेडर्स लो बनाया लगभग 252 के पास। तो इसमें भी ट्रेडर्स जो शॉर्ट सेल पोजीशन में हमारा सारा टारगेट हिट हुआ। तो अगर आप इसमें भी ट्रेड लिए होंगे तो नीचे ज़रूर कमेंट करके बताएं। तो ट्रेडर्स हमारा फ्राइडे के सेशन के चार स्टॉक में हमारा तीन में टारगेट अचीव हुआ और एक में एस एल गया। अगर ट्रेडर्स आप लोग को हमारा एनालिसिस पसंद आता है तो आप लोग हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें और ये वीडियो को लाइक कर दे और अपने फ्रेंड के पास ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। तो ट्रेडर्स अब हम बात कर लेते हैं कल के लिए कुछ बेहतरीन intraday स्टॉक जिस पे आप कल के सेशन में intraday ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स हमारा फर्स्ट स्टॉक होगा ल्यूपिन की तरफ से। इसको ट्रेडर्स 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें भी अच्छा खासा एक पैटर्न बनता हुआ देखने के लिए मिल रहा है, जो कि एक symmetrical triangle kind of pattern है। इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं एक ट्रेंड लाइन को ये मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस की तरह फेस किया है। यहाँ पे देखिए ये फर्स्ट टाइम रिटेस्ट लिया, सेकेंड टाइम यहाँ पे रिटेस्ट किया है और यहाँ पे देखिए थर्ड टाइम ये रिटेस्ट किया है और यहाँ पे देखिए ये फोर्थ टाइम भी रिटेस्ट कर चुका है। और ये ट्रेंड लाइन को देख सकते हैं जो कि सपोर्ट की तरह फॉलो करता है। ये ट्रेंड लाइन लेता है और यहाँ पे एक बाइंग पोजीशन देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे ट्रेंड लाइन लिया और एक बाइंग पोजीशन देखने के लिए मिला और यहाँ पे देख सकते हैं ये पहले ही ट्रेंड लाइन के आने से पहले ही यहाँ पे इंटरेस्ट हो गया बायर और यहाँ से उप करके ये ट्रेंड लाइन को रिटेस्ट कर चुका है। तो ट्रेडर्स चांस है यहाँ से कल ब्रेकआउट करेगा तो एक अच्छा मूव देखने के लिए यहाँ पे मिल सकता है। अगर ट्रेडर कल ये ब्रेकआउट करेगा तब आपको इस लेवल के ऊपर बाइंग पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल होगा 1614 से ऊपर। फर्स्ट टारगेट 1618 का रखेंगे, सेकेंड टारगेट 1622 का रखेंगे और इसमें स्टॉप लॉस 1600 का रखेंगे। अगर ट्रेडर कल ये ब्रेकआउट करता है तो तब आपको यहाँ पे कल एक बाइंग पोजीशन बनाना है। तो कल के लिए ट्रेडर्स ये हमारा फर्स्ट intraday स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे ज़रूर टैग करें। तो बात कर लेते हैं ट्रेडर्स कल के लिए हमारा सेकंड स्टॉक। कल के लिए हमारा सेकंड स्टॉक हो जाएगा लरिश लैब की तरफ से। इसको ट्रेडर्स 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो यहाँ पे भी देख सकते हैं बहुत अच्छा खासा एक पैटर्न बन रहा है। यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल टाइप का रेजिस्टेंस देख सकते हैं, जो कि ये मल्टीपल टाइम ये रेजिस्टेंस को रीटेस्ट भी कर चुका है। यहाँ पे फर्स्ट टाइम रीटेस्ट किया, सेकेंड टाइम रिटेस्ट किया है और यहाँ पे देख सकते हैं ये थर्ड टाइम भी रिटेस्ट किया है। और ट्रेडर्स यहाँ पे एक पैटर्न भी फॉर्मेशन हो रहा है। तो अगर ट्रेडर्स ये पैटर्न का आपको नाम पता है तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, इससे जो है आपका लर्निंग इंप्रूव होगा। तो ये पैटर्न का कौन सा नाम है आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, जो कि लरिश लैब में फॉर्म हो रहा है 15 मिनट के टाइम फ्रेम में। तो कल ट्रेडर्स ये ब्रेकआउट करेगा तब आप यहाँ पे बाइंग पोजीशन बना सकते हैं, जिसमें ट्रेडर्स हमारा लेवल हो जाएगा बाइंग पोजीशन में लेवल हो जाएगा 440 से ऊपर। फर्स्ट टारगेट 443 का रखेंगे, सेकंड टारगेट 446 का रखेंगे और इसमें स्टॉप लॉस 437 का रखेंगे। तो कल के लिए ट्रेडर्स ये हमारा सेकेंड intraday स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे ज़रूर टैग करें।
तो बात कर लेते हैं ट्रेडर्स कल के लिए हमारा थर्ड स्टॉक। कल के लिए हमारा थर्ड स्टॉक हो जाएगा साइजन इंटरनेशनल की तरफ से। इसको ट्रेडर्स 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो यहाँ पे भी आके एक हॉरिजॉन्टल टाइप का रजिस्टेंस देख सकते हैं, जो कि ये मल्टीपल टाइम ये रजिस्टेंस को फेस भी कर चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं ये ट्रेंड लाइन को मल्टी जो रजिस्टेंस है हॉरिजॉन्टल, यहाँ पे देखिए फर्स्ट टाइम रिटेस्ट किया, सेकेंड टाइम रिटेस्ट किया और ये थर्ड टाइम भी रिटेस्ट किया है। और यहाँ देख सकते हैं एक अच्छा खासा वॉल्यूम भी देखने के लिए मिला है। तो अगर ट्रेडर कल ये रजिस्टेंस है इसके ऊपर ये सस्टेन करके ऊपर निकलेगा तब आप यहाँ पे एक बाइंग पोजीशन बना सकते हैं, जिसमें ट्रेडर्स हमारा लेवल हो जाएगा बाइंग पोजीशन में 670 से ऊपर फर्स्ट टारगेट 673 का रखेंगे, सेकेंड टारगेट 676 का रखेंगे और इसमें स्टॉप लॉस ट्रिपल सिक्स का रख सकते हैं। अगर ये ब्रेकआउट करेगा तब आप यहाँ पे बाइंग पोजीशन बना सकते हैं। तो अगर ये ब्रेकआउट करेगा तो कल आप यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है। तो कल के लिए ट्रेडर्स ये हमारा थर्ड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर टैग करें। तो बात कर लेते हैं ट्रेडर्स कल के लिए हमारा फोर्थ और लास्ट इंटरडे स्टॉक जो कि सीजी पावर की तरफ से हो जाएगा। इसको ट्रेडर्स 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो ये भी स्टॉक में काफ़ी अच्छा खासा एक पैटर्न देखने के लिए मिल रहा है 15 मिनट के टाइम फ्रेम में। पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं एक हॉरिजॉन्टल टाइप का एक रजिस्टेंस है, जो ये रजिस्टेंस को मल्टीपल टाइम रिटेस्ट कर चुका है। फर्स्ट टाइम यहाँ रिटेस्ट किया, ये देख सकते हैं मल्टीपल टाइम ये ट्रेंड लाइन को ये जो है रजिस्टेंस को रिटेस्ट कर रहा है और नीचे एक ट्रेंड लाइन आया है जो कि हायर हाई का फॉर्मेशन करते हुए ट्रेंड लाइन को सपोर्ट करते हुए ऊपर के अप ट्रेंड की ओर ये जा रहा है। यहाँ पे भी देखें 15 मिनट के टाइम फ्रेम में ट्रेंड लाइन को रिटेस्ट किया और ऊपर ही क्लोज किया। तो ट्रेडर्स चांस है इसमें एक पैटर्न भी फॉर्म हो रहा है जो कि ascending triangle kind of pattern है। अगर ये ब्रेकआउट करेगा ट्रेडर्स तो कल एक अच्छा मूव दे सकता है। तो कल अगर ये ब्रेकआउट करता है तब आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं, जिसमें ट्रेडर्स हमारा बाइंग पोजीशन में लेबल हो जाएगा। 585 से ऊपर फर्स्ट टारगेट 587 का रखेंगे, सेकंड टारगेट 590 का रखेंगे और इसमें स्टॉप लॉस 582 का रखेंगे। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट करता है तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ट्रेडर्स मार्केट नेगेटिव साइड रहेगा और ये ट्रेंड लाइन के नीचे कैंडल ब्रेक करेगा और ये लेवल के नीचे जाता है तो तल आप इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बना सकते हैं। 576 से नीचे फर्स्ट टारगेट 573 का रखेंगे, सेकंड टारगेट 570 का रखेंगे और इसमें स्टॉप लॉस 579 का रखेंगे। अगर ये ब्रेक डाउन करेगा तब आप इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बना सकते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स ये हमारा फोर्थ स्टॉक होगा, तो कल आप अब इसे जरूर टैग करें। और ट्रेडर्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम जान लेते हैं हमारा स्विंग कम्युनिटी के बारे में, जिसमें ट्रेडर्स आपको डेली पर वीक आपको 3 से 4 स्विंग स्टॉक मिलता है। यहाँ पे आप हमारा प्रीवियस स्विंग कॉल देख सकते हैं जो कि ये 5% का CDSL को हुआ था, जो कि 5% का प्रॉफिट था। और यहाँ पे देख सकते हैं जो कि हेवेल्स में लगभग इसमें ट्रेडर्स हमें छः आठ से 10% का ईजिली यहाँ पे हमको रिटर्न देखने के लिए मिल गया। और एन जो कि NMDCM जो कि 8% से ज़्यादा का मूव इसमें भी देखने के लिए मिल गया है। अगर ट्रेडर्स आप हमारा स्विंग कम्युनिटी में ज्वाइन होना चाहते हैं तो इसका भी फी ट्रेडर्स यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है। इसका भी फी ट्रेडर्स जो है स्विंग कम्युनिटी का इसका भी पर मंथ जो है वन डबल नाइन है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं, ज्वाइन होना चाहते हैं तो अगर यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर दिया गया है तो आप अभी जाके हमारा स्विंग कम्युनिटी भी ज्वाइन कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में भी है, वहाँ से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और ट्रेडर्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें और टेलीग्राम चैनल से भी ज्वाइन हो जाएं।